बिल्कुल देखिए गूगल डॉट कॉम अपना गूगल क्रोम ओपन कर लीजिए, चाहे मोबाइल के ऊपर चाहे लैपटॉप के ऊपर, जो भी आपके पास है। Then यहाँ पर लिखिए Canadian nanny dot C A. तो मैंने ऑलरेडी ओपन किया हुआ है, ओके, सिर्फ आपको दिखाने के लिए कि कैसे प्रोफाइल रेडी की जाती है। तो ऐसा पेज ओपन होगा, एक बार पूरा पेज जो है रीलोड हो जाए। रीलोड होने के बाद आपको दिखेगा, पूरा लेआउट दिखेगा इसका। तो ये है सारा पेज, राइट। तो अभी ओपन हो रहा है। तो देखिए अभी आपको अपने फेसबुक के साथ लॉगिन कर लीजिए या नॉर्मल अपनी ईमेल आईडी के साथ इसको लॉगिन कर यहाँ पर जाकर अकाउंट बना सकते हैं। गेट स्टार्टेड कर लीजिए। अगर आप फेसबुक से लॉगिन नहीं करना चाहते तो गेट स्टार्टेड पर अगर जाते हैं तो देखिए आपके पास एक फॉर्म ओपन होगा। फॉर्म के अंदर आपके पास लाइक जैसे कि देखिए what are you looking for, I am looking for a nanny jobs, right, I am looking for a nanny. पर आपके लिए जो ऑप्शन है I am looking for a nanny job, right. यहाँ पर आप क्लिक करेंगे, then next करेंगे। नेक्स्ट करने के बाद सपोज कीजिए मैं अपनी ईमेल आईडी यहाँ पर ये डाल देता हूँ, राइट। एंड उसके बाद जो है नंबर मैं डाल देता हूँ, कोई भी ग्यारह नंबर एक बार मैं डाल देता हूँ, ठीक है। जैसे ही आपका अपना, don't worry, आप अपना Cyprus का नंबर यहाँ पर फिल आउट कर सकते हैं, राइट। तो उसके बाद आपका नेम, जैसे मैं सपोज करता हूँ मिस्टर सिंह मैं डाल देता हूँ, सिर्फ आपके लिए एग्जाम्पल के लिए आपको मैं बता रहा हूँ, मिस्टर सिंह, राइट। उसके बाद आगे चलते हैं, पासवर्ड क्या रखना है, पासवर्ड जो मर्जी आप रख लीजिए, जो भी आपका दिल करता है। जैसे मैं अपना पासवर्ड रखता हूँ, राइट। पासवर्ड रखने के बाद नेक्स्ट कर दीजिए। नेक्स्ट करने के बाद ये मेरा अपडेट हो गया, आप अपना पासवर्ड अपडेट कर लीजिए। कौन से प्रोविंस के अंदर आपकी लाइक रहते हैं या जॉब लेना चाहते हैं, मैंने बोल दिया अल्बर्टा के अंदर, राइट। वहां पर सिटी कौन सी है, जो भी अल्बर्ट जो भी आप सिटी सेलेक्ट करना चाहते हैं वो सिलेक्ट कर लीजिए, क्योंकि इस सिटीज के बारे में, क्योंकि ये कैनेडियन वेबसाइट है, यहाँ पर आपको कैनेडियन लोकेशन ही फिल आउट करनी पड़ेगी। तो कोई भी लोकेशन यहाँ पर आप फाइंड जो है क्लिक कर सकते हैं। अब देखिए सेम मेन क्वेश्चन ये है कि do you require a work sponsorship? Yes, हमें स्पॉन्सरशिप की बहुत जरूरत है। विदाउट स्पॉन्सरशिप हम अपनी फाइल नहीं लगा सकते, राइट। तो मेरी जितनी भी लाइक गर्ल्स, जो जितनी भी गर्ल्स वहां पर आ, मेरी सिस्टर काम कर रही हैं Cyprus के अंदर, राइट, तो अगर वो Cyprus to Canada working visa के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो डेफिनेटली इस वेबसाइट के ऊपर आप जाकर अप्लाई कर सकते हैं। क्योंकि यहाँ पर देखिए ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है, do you require a work sponsorship, बिल्कुल हमें चाहिए, तो हम येस करेंगे, then next करेंगे। What service do you offer, आप कौन कौन सी सर्विस आपने लाइक की हुई है, क्या क्या आपको लाइक आपको पेट केयर आता है, राइट, आप जो है डॉग्स वगैरह कैट वगैरह की टेक केयर कर सकते हो, बिल्कुल कर सकते हैं। सी पी आर ट्रेनिंग आपको नॉर्मल आनी चाहिए, क्योंकि एक कोर्स होता है ये वन हंड्रेड फिफ्टी यूरो तक ये कोर्स हो जाएगा अगर आपने नहीं किया तो। लाइट हाउस कीपिंग, मतलब घर के काम जो आते हैं आपको वो नॉर्मल अगर आपके आप तो आते ही हैं, आपको Cyprus में काम कर रहे हो। मील प्रिपरेशन, अगर आपको फूड बनाना आता, तो ये चारों सर्विस नॉर्मली सभी को आती हैं, तो आप सभी पर टिक करेंगे। एंड आप What rate do you charge, एक घंटे के कितने पैसे लेना चाहते हैं। Must be at least thirteen dollar, क्योंकि वहां की जो मिनिमम पर आवर की वेजेस है वो तेरह डॉलर साठ सेंट की है, तो आप यहाँ पर पंद्रह डॉलर तक लिख सकते हैं, मतलब ज्यादा भी लिख सकते हैं। बट देखिए नॉर्मल एक्सपीरियंस, एक साल का एक्सपीरियंस आपके पास, दो तीन साल का एक्सपीरियंस है तो भी पंद्रह सोलह लिखिए, क्योंकि ज्यादा चांसेस होंगे, जितना कम होगा उतना ही अच्छा रहेगा। क्योंकि अगर इसका कनाडा के अंदर कोई भी लड़की बीस डॉलर ले रही है तो आप पंद्रह डॉलर ले रहे हैं, उनको फायदा होगा कि हाँ नहीं, इस पंद्रह डॉलर वाली लड़की को काम पर रखना चाहिए, <clears throat> right. अब नेक्स्ट करते हैं। नेक्स्ट करने के बाद what should families know about the job, तो ये होगा headline, state who you are and what you are offering. तो यहां पर आप अपने बारे में लिखेंगे, वो आपको क्यों हायर करें, राइट। जैसे आप लिख सकते हैं I am, right, आप अपने बारे में प्रॉपर यहां पर लिखेंगे, अपनी जो आप लाइक एम देखिए <clears throat> hard working, right person, hard working, I have more than one year, two year, three year, जो भी आप यहां पर लिखना चाहते हैं। लाइक सपोज कीजिए three years experience experience in experience as a as a nanny लिख लीजिए, ठीक है, एज अ नैनी लिख लीजिए, और हाउस कीपिंग लिख सकते हैं एज अ नैनी, राइट। उसके बाद जैसे नॉर्मल से बात है कि ये अपने जो भी स्पेलिंग्स आपने थोड़ा बहुत सही करना चाहते हैं तो कर ली कर सकते हैं। लाइक आपके बारे में अगर आप आप क्या सर्विस प्रोवाइड कर सकते हैं, राइट, ओके। उसके बाद I am friendly, right. उसके बाद आप लिख सकते हैं कि uh, जो भी आपकी रिक्वायरमेंट्स है, जॉब्स की रिक्वायरमेंट्स आपने आपको मालूम है, राइट, उस उसके बारे में आप लिखिए। डिस्क्रिप्शन, हेडलाइन के अंदर सिर्फ एक या दो लाइन ही लिखनी है, ताकि एक टाइटल होता है जो आपको आपके बारे में बताता है कि हाँ आपको, जैसे टाइटल ये हो गया थ्री ईयर का एक्सपीरियंस है, डायरेक्टली वो पता है कि इनको थ्री ईयर का एक्सपीरियंस है ऑलरेडी। अब क्या है इसके अंदर आपको क्या करना पड़ेगा, इसके अंदर आपको लिखना पड़ेगा जैसे I hope you are having a good day, right. उसके बाद अबाउट मी लिखिए, I am hard working child care worker who can't wait to help your family, right. तो मतलब ये सारी चीजें आपको अपने बारे में यहाँ पर लिखनी पड़ेगी। तो आपका एक्सपीरियंस है, जैसे आप लिख सकते हैं कि मेरे को तीन साल का से ज्यादा एक्सपीरियंस है, राइट। मैं मैंने जो मेरे को एक्सपीरियंस है चाइल्ड केयर वर्कर के अंदर, मैं बहुत हार्ड वर्किंग हूँ, ऐसा फैमिली के फैमिली के अंदर काम करने के लिए कंफर्टेबल हूँ। तो ये सारी चीजें जो भी आप लिखना चाहते हैं, अगर किसी तरह की कोई प्रॉब्लम आ रही है यहाँ पर तो आप मेरे से कमेंट करके पूछ सकते हैं, राइट। क्योंकि इतना टाइम नहीं होता वीडियो के अंदर समझाने के लिए, क्योंकि वीडियो बहुत लेंथी हो जाती है, तो इसलिए तो नॉर्मली आपको बता देता हूँ। चूज अ प्लान, बट यहाँ पर देखिए जो मंथली प्लान भी है, क्वार्टरली प्लान भी है, ईयरली प्लान भी है। अगर आप फ्री में करना चाहते हैं, ट्राई करना चाहते हैं, तो फ्री में भी अप्लाई कर सकते हैं, don't worry. इस जो पेमेंट के बारे में मैं आपको थोड़ी देर बाद बताऊंगा, इन the end video बताऊंगा इसका क्या फायदा रहेगा आपको, ठीक है। जैसे basic limited message and call, अगर फ्री में काम करते हैं तो यहाँ पर आप क्लिक कीजिए, ठीक है, you are all set, your basic account is ready to go, ठीक है, ये हो गया आपका अकाउंट रेडी। अब क्या करना है, आपने करना है अपनी प्रोफाइल के अंदर जाकर क्लिक करेंगे।
प्रोफाइल के अंदर जाने के बाद जैसे अभी देखिए प्रोफाइल ओपन हो गई। अभी यहाँ पर देखिए हेडलाइन ओके कंप्लीट है, ये हमारी I am hard working, I have more than three year experience as a nanny, right. और नैनी पेट केयर भी है आपका, वो सारी ऑप्शंस यहाँ पर है। डिस्क्रिप्शन के अंदर भी आपने प्रॉपर वे से उसको एक्सप्लेन करना है। ये वैसे तो मैंने नॉर्मल सा ही यहाँ पर एक्सप्लेन किया हुआ लिखा हुआ है, बट आपको अपने बारे में प्रॉपर वे से बताना है कि आप पेट डॉग केयर के लवर हैं, ठीक है, आपको कुकिंग आती है, राइट। उसके बाद आप हार्ड वर्किंग हैं, आप न्यू स्किल्स को लर्निंग के लिए काफी कंफर्टेबल रहते हैं, always ready to learn new skills, right. ये सारी चीजें आएंगी, ठीक है। उसके बाद रीजन टू हायर मी, यहां पर आपको एक ऑप्शन लिखना है, लिखना है कि reason to why they will hire you, कि आपके अंदर कौन सी क्वालिटीज हैं जिसके कारण वो आपको हायर करें, ठीक है। वो आपको, क्योंकि देखिए स्पॉन्सरशिप लेनी है आपने, तो स्पॉन्सरशिप लेने के लिए बहुत ज्यादा एक अच्छी इंग्लिश की लाइंस काफी टाइम ले लीजिए, ठीक है, एक घंटा दो घंटा सोचकर आराम से दो दो को दो लाइंस ऐसी लिखें जिसके कारण वो आपको लाइक कन्वर्ट कर सके, आपके लिए स्पॉन्सर रेडी कर सके। Then उसके बाद आपके पास कॉन्टैक्ट नंबर डिटेल, वो चाहे आप उधर जो Cyprus का नंबर है वो ही डाल देंगे, लोकेशन जो भी नॉर्मल वो ही चलेगी कनाडा की। एंड उसके बाद फोटो, आपकी यहाँ पर एक फोटो, अच्छी फोटो होनी चाहिए जिसके अंदर आप वेल लुकिंग गुड लग रहे हो, ठीक है, ताकि उनको भी लगे कि हाँ जिसको मैं हायर कर रहा हूँ वो एक अच्छी लड़की है, लाइक उसके एजुकेशन उसकी अच्छी है, राइट, उसकी पर्सनैलिटी अच्छी है, तो मतलब फोटो से जज कर सकता है बंदा। तो एस एम एस नंबर अगर आप वैलिड कर सकते हैं, पहली बात तो एस एम एस आपका नंबर वैलिड नहीं होगा क्योंकि Cyprus का नंबर है। फोन, ये भी, ये दो ऑप्शंस ये लाइक मुश्किल है वेरीफाइड करने के लिए, बट आप अपना Cyprus का नंबर डाल दीजिए तो उनको पता होता है कि ये Cyprus का नंबर है, वो आपको कॉल कर लेंगे। और ईमेल वेरिफिकेशन, ईमेल अपनी डाल दीजिए, ईमेल आपकी वेरीफाई हो जाएगी। अभी मैंने जैसे मैं चेकआउट करूंगा अपनी जीमेल ओपन करके तो वहां पर मैं एक्सेप्ट करूंगा तो ये भी ओके हो जाएगा। रिकमेंडेशंस, रिकमेंडेशंस वो होती हैं जैसे कि आप जिस एम्प्लॉयर के साथ अभी काम कर रहे हैं अगर वो आपको एक लेटर लिख कर दे सकते हैं, राइट, कि ये लड़की अच्छी है, मेरे के मेरे साथ दो तीन से काम कर रही है, बिहेवियर अच्छा है, ठीक है, मोर ओवर अगर ये कोई भी हायर करेगा इसको तो बहुत अच्छे से टेक केयर करती है, राइट। तो ये फेसबुक आप कनेक्ट कर लीजिए, ठीक है, ये रहने दीजिए, share share on Facebook, upload your resume, C V, अगर आपको एज अ यूरोपियन सी वी नहीं रेडी करना आता, स्पेशली गर्ल्स और बॉयज के लिए जो Cyprus में काम कर रहे हैं एज अ working visa के ऊपर, अगर आपको यूरोपियन वीजा नहीं सी वी नहीं रेडी करना आता तो प्लीज आप मेरे को कमेंट करके पूछ लीजिए, मैं आपको प्रॉपर वे से गाइडेंस प्रोवाइड कर दूंगा कि यूरोप का जो यूरोपियन स्टाइल जो है कैसे अपना सी we ready किया जाता है, जिसके अंदर आपकी फोटो, आपका पूरा experience A to Z cover up किया जाता है, ताकि एज अ प्रोफेशनल आप नैनी लगे, ताकि वो आपको हायर करे जल्दी से जल्दी।
सॉरी, तो यहाँ पर ये आपका पे रेट हो गया। आपने पंद्रह डॉलर जैसे मैंने लिखा, सर्विस पेट केयर और सारी सर्विस आप लिख सकते हैं, ट्रेनिंग सी पी आर भी है, ठीक है। स्पॉन्सरशिप रिक्वायर्ड आपको चाहिए, household light housekeeping, meal preparation, जो सारी सर्विस हमने डाल दी यहाँ पर। अब बात आ रही है हमारी कि जॉब्स कैसे ढूंढनी है। यहाँ पर देखिए तीसरा ऑप्शन लिखा हुआ है होम इनबॉक्स जॉब्स। जॉब्स के ऊपर जैसे आप क्लिक करेंगे, जॉब्स के ऊपर क्लिक करने के बाद तीन सौ चालीस जॉब देखिए नैनी की जॉब्स यहाँ पर पड़ी हैं। अगर आप डायरेक्टली एजेंसी के साथ काम करना चाहते हैं, एजेंसी से टाई अप करेंगे, क्योंकि एजेंसी से ये होगा कि वो आपको डायरेक्टली पेमेंट आपके ज़्यादा पैसे ज़्यादा लगेंगे, आपको पेमेंट भी ट्रांसफर करनी पड़ेगी, ठीक है, और उनको आपको लाइक वो ही सब कुछ हायर करेंगे, डॉक्यूमेंटेशन एवरीथिंग। अगर आप इंडिविजुअली बात करना चाहते हैं तो तीन सौ बत्तीस एम्प्लॉयर यहाँ पर हैं आपको जो विलिंग है आपको काम देने के लिए। बट अब बात करते हैं कि आप किस जॉब कैटेगरी के अंदर जाना चाहते हैं, न्यू बॉर्न बेबी के लिए, ठीक है, इन्वेंट्स के लिए, टूडल के लिए, अर्ली स्कूल हो गया, प्राइमरी स्कूल हो गया, ये सारी जॉब्स आप देख सकते हैं। Availability, live in, live out, full time, part time, summer only, जो भी आप करना चाहते हैं आप कर सकते हैं। बट हमारे लिए सिर्फ यही ऑप्शन रहेगी, full time and live in, ठीक है, लिव इन लिव आउट जो भी आप करना चाहते हैं। लिव इन करेंगे तो काफी अच्छा रिस्पॉन्स मिलता है आपको। लैंग्वेज आपको कौन कौन सी आती है, हिंदी, इंग्लिश, उर्दू, जो भी आपको आती है, राइट। उसके बाद पे नेगोशिएबल आप कर सकते हैं, राइट। उसके बाद ये सारी चीजें ये सब छोड़ दीजिए और उसके बाद हम बात करेंगे डायरेक्टली उसके बारे में जो आपको स्पॉन्सरशिप देने के लिए हायर करे, राइट। यहाँ पर देखिए लेफ्ट हैंड साइड लिखा हुआ है वर्क एलिजिबिलिटी, यहाँ पर विलिंग टू स्पॉन्सर क्लिक कर दीजिए, that's it. तो यहाँ पर जितनी भी जॉब्स आएंगी अभी आपके पास, वो जॉब्स सिर्फ आपको स्पॉन्सरशिप लाइक they सकती हैं एंड हायर कर सकती हैं। अब चलते हैं, जैसे मान लीजिए इनके पास है लिव इन नैनी चाहिए इनको टू ग्रेट किड्स के साथ, राइट। ये अभी एक घंटा पहले ही जो है उन्होंने अपनी प्रोफाइल क्रिएट की है, लॉगिन हुए थे यहाँ पर। तो फोर ईयर का एक्सपीरियंस मांग रहे हैं बट वो तो अगर आपके पास चार साल का एक्सपीरियंस है <clears throat> then आप ये जॉब अप्लाई कर सकते हैं, उनके साथ डायरेक्टली बात भी कर सकते हैं। तो अभी एक बार पेज ओपन हो जाए तो आपको मैं बताता हूँ कैसे क्या करना है, राइट। उसके बाद हम एक बार देखते हैं और भी, यहाँ पर देखिए पंद्रह घंटे के लिए ये जो रीम एस करके है, इन्होंने तीन घंटे पहले अपनी अपडेशन डाली है यहाँ पर कि इनको भी एक नैनी चाहिए। तो ये देखिए प्रोफाइल ओपन हो चुकी है, ये विक्टोरिया एफ है, ठीक है, और ये उनकी लोकेशन वगैरह हो गई। ये about about the job, job के बारे में लिखा हुआ है। Hello, my name is Victoria, I am seeking a nanny available in Maple Ridge, British Columbia, ठीक है। ये एक नैनी के लिए नैनी को ढूंढ रहे हैं ब्रिटिश कोलंबिया के अंदर, बट इनकी जो लाइक एडवर्टीजमेंट चल रही है, अगर एक मंथ से ज्यादा इनकी एडवर्टीजमेंट चलती रही, नहीं गर्ल मिली तो ये आपको स्पॉन्सरशिप कर सकते हैं।
I am plan to chat with the caring skillful candidate who is able to be your live in nanny, right. तो ये है उसकी सर्विसेज के बारे में बताया गया, ये आप पढ़ सकते हैं, रीड आउट कर सकते हैं। Additional availability, we have flexibility if you do getting in a touch, you can reach out via the website and I I will follow up you. तो इसके साथ करना है काम, राइट। अवेलेबिलिटी क्या है, विलिंग टू स्पॉन्सर, ये आपको स्पॉन्सर करने के लिए रेडी है। I can provide, ठीक है, ये सबसे गुड न्यूज है, अच्छी न्यूज है कि I can provide sponsorship, right. उसके बाद ये मैसेज है, ठीक है, अगर आपने वैसे ऐसे ही लिखा हुआ मैसेज सेंड करना है तो आप डायरेक्टली सेंड मैसेज कर दीजिए, अदरवाइज आप लिख दीजिए hi Victoria, I am available to chat with you because I have more than two year experience in as a nanny in Cyprus and I am really hard worker. Uh, if you let me know when you are available to chat, right? तो ये कुछ ऐसी अच्छी uh, दो तीन लाइंस लिखकर उनको मैसेज सेंड कीजिए ताकि वो आपके साथ टाई अप कर सकें, राइट। कॉल ऑन फोन, ये ऑप्शन आपके लिए अवेलेबल अभी नहीं हो सकती अभी, बाकी चेकआउट करके देखते हैं, मैंने अभी क्लिक किया है तो देखते हैं क्या सिस्टम है, ठीक है। आ, ये उनका नंबर है, कॉल राइट now, right, ठीक है। वो जो आप your number, ये नंबर हमने फिल आउट किया था, तो डायरेक्टली इस नंबर से उस नंबर पर कॉल चली जाएगी, ठीक है। अब ये नंबर नहीं पता चलेगा क्योंकि हमारी ये बेसिक जो है प्रोफाइल चल रही है। अब हम बात करेंगे इसको पेड करने के लिए, पेड करने के लिए क्या क्या, क्योंकि देखिए नॉर्मल सी बात है, अगर बेसिक प्लान अगर यूज कर रहे हैं आप तो बेसिक प्लान के अंदर क्या होता है, आप कुछ लिमिटेड कंडीशंस के अंदर रिक्वेस्ट सेंड कर सकते हैं, मैसेज सेंड कर सकते हैं। अब जैसे पेड के अंदर हम अपग्रेड करते हैं इस प्लान को, राइट। अपग्रेड करने के बाद तीन ऑप्शंस आपको दी जाती है, मंथली, क्वार्टरली एंड ईयरली। ये तीनों ऑप्शंस जैसे ही आपके, ये देखिए ओपन हो चुकी है, मंथली एंड क्वार्टरली। मंथली ये टेन डॉलर है, Cyprus में हो आप, यूरो चलता है। अगर मेरी मानो तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए पहले, अपनी अच्छी सी प्रोफाइल क्रिएट करने के बाद इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि देखिए टेन डॉलर मतलब कि सात यूरो, सात यूरो या साढ़े सात यूरो टोटल बन जाएंगे आपके। साढ़े सात यूरो में आपका कोई भी लाइक सपोज कीजिए कम से आपने कुछ खा लिया, ठीक है, आपने बर्गर खा लिया या कुछ ब्रेड वगैरह आप कुछ कुछ भी लेकर आए, सीधे ये सोच ली कुछ मैं खाने जा रही हूँ, राइट। वन मंथ के लिए अगर आप साढ़े सात यूरो या आठ यूरो भी स्पेंड करते हैं तो आपकी जो प्रोफाइल रहेगी वो टॉप नैनी प्रोफाइल्स के अंदर रहेगी, ठीक है। अनलिमिटेड मैसेज कर सकते हो, प्राइवेट मैसेज कर सकते हो डायरेक्टली एम्प्लॉयर को, अनलिमिटेड। उसके बाद आपके फोन कॉलिंग्स हैं, बिल्कुल safe, right. In online callings होंगी आपके पास तो बिल्कुल सेफ रहेंगी। तो साढ़े सात यूरो के अंदर कोई भी लाइक बुरा या बुरा प्लान नहीं है ये, सिर्फ मंथ एक मंथ के लिए ट्राई करके देखिए क्या हो सकता है, क्या भी मे भी हो जाए, आपको पूरी आपकी किस्मत ही चेंज हो जाए, सिर्फ साढ़े आठ यूरो में आपको विलिंग हो जाए वो स्पॉन्सर करने के लिए। तो ये पूरा प्लान था आपको बताने के लिए, ताकि आप भी कनाडा के अंदर जो है डायरेक्टली स्पॉन्सरशिप वाले एम्प्लॉयर ढूंढ सके। बहुत सारी जॉब्स हैं यहाँ पर, देखिए सेवनटीन Hours पर सेवनटीन डॉलर पर आवर के लिए भी जॉब प्रोवाइड कर रहा है, ये फिफ्टीन के लिए कर रहा है, राइट, ये थर्टीन पॉइंट सिक्स के लिए, आप इनको भी अप्लाई कर सकते हैं। तो ये भी देखिए चार घंटे पहले ही उन्होंने अपलोड अपलोड की है, चार घंटे पहले इन्होंने किया, अठारह घंटे ये अठारह डॉलर पर पर आवर के लिए प्रोवाइड करने के लिए रेडी है। तो बहुत ही ज्यादा जॉब्स हैं आपके बिल्कुल सामने लिखा हुआ है, right, three hundred forty nanny jobs and every day बहुत ज्यादा जॉब्स यहाँ पर अवेलेबल होती हैं, अपडेट होती हैं। तो best of luck and Waheguru आपको लाइक भगवान आपको आपका ड्रीम पूरा करे। जितने भी Cyprus में मेरी बहनें हैं या मेरे भाई हैं, भाइयों के लिए तो ये ये वेबसाइट नहीं है, ये सिर्फ गर्ल्स के लिए, क्योंकि वो एज अ नैनी जॉब करती हैं, राइट। तो ये वेबसाइट है, यहाँ पर जाइए, प्रोफाइल बनाइए और साढ़े सात आठ यूरो लगाने से कुछ भी आपका घसने नहीं वाला, ठीक है। साढ़े सात आठ यूरो में ये सोचिए कि मैंने किसी को दान दे दिए, तो ये भी एक दान कर दीजिए, ताकि मे भी हो सकता है कि आठ यूरो में आपको कुछ मिल जाए यहाँ से। तो अगर मिलता है तो बहुत ही अच्छा रहेगा। बट पहले बेसिक प्रोफाइल ट्राई कीजिए, एक हफ्ता दो हफ्ते ट्राई करके देखिए, अगर आपको कुछ रिस्पॉन्स मिल रहा है, अच्छे मैसेज आ रहे हैं, किसी का रिस्पॉन्स भी आ रहा है, then definitely आप साढ़े सात आठ यूरो में लगाकर इस मंथली प्रोफाइल के अंदर जाइए and as a sponsorship employer ढूंढिए, ताकि आप एजेंट से बच सकें, क्योंकि एजेंट जो है five thousand euro in Nicosia और लिमासोल में है वो लेता है, एंड उसके बाद two thousand near about five to seven thousand total expenses है। अगर साढ़े सात आठ यूरो में लगाकर आपके इतने पैसे बच रहे हैं तो बहुत ही अच्छा रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। मे भी हो सकता है कि वीडियो अच्छी लगी हो आपको, अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज इसको शेयर कर दीजिए ताकि सभी को पता चल सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर।